नींद अपनी भुलाकर सुलाया हमको, नींद अपनी भुलाकर सुलाया हमको, आंसू अपनी बहाकर हंसाया हमको, दर्द न देना उस खुदा के तस्वीर को, खुदा भी कहता है माँ जिसको। इसी के साथ आप सभी को एक बार फिर से हार्दिक हार्दिक अभिनंदन, स्वागत है इस Star English चैनल पे Sintu Sir की तरफ से। आज मैं कुछ ऐसा बात करने वाला हूं आप सभी के साथ में कि अगर आपको पढ़ने में अगर मन नहीं लगता हो तो इस वीडियो को कंप्लीट आप देखेंगे और इस वीडियो को कंप्लीटली देखने के बाद शायद आप में इंसानियत होगी तो ज़रूर पढ़ने में मन लगेगा और ज़रूर वो सारे सपने आपको याद आएंगे, वो अपने माता पिता के सारे सपने आपको याद आएंगे जिसका ज़रूरत आपके घर में बेसब्री से इंतजार है। तो आप इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें और हमारे साथ बने रहें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि बच्चे को पढ़ने में मन नहीं लग रहा है। क्यों नहीं मन लग रहा है चेला, ठीक है। तो मन नहीं लगने का रीजन सबसे बड़ा क्या है कि कहीं ना कहीं उसमें बहुत ज़्यादा कमजोरी है उस बच्चा में, और उस कमजोरी का भरपाई वो अपने लोअर क्लास में नहीं कर पाया, ठीक है। और लोअर क्लास में नहीं कर पाया और उसके बाद इस शहर में भी आया तो वो बच्चा जिस रास्ते पे आया पढ़ने के लिए उस रास्ते से कहीं ना कहीं भटक कर अलग चला गया। और आज उसी का परिणाम है कि वो बच्चा मेहनत तो कर रहा है बट वो सारे चीज को गेन नहीं कर पा रहा है जिसके ऊपर वो मेहनत कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि अगर अभी आपको क्लास ट्वेल्थ में अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है आपको पढ़ने में, आप पढ़ नहीं पा रहे हैं, पढ़ रहे हैं बट चीज़ें समझ में नहीं आ रही है, कहीं ना कहीं आप इलेवेंथ में बहुत बड़ा गलती कर चुके हैं और उस गलती का भरपाई अब आने वाले समय में बहुत मुश्किल है। जो रास्ता छूट जाती है वो रास्ता आगे मिलना बहुत मुश्किल होता है। जो समय चला जाता है वो समय लौट कर आना नामुमकिन है। तो आप कुछ ऐसा कर रहे हैं कि आप अपना गोल को सेटअप नहीं कर पाए हैं, ठीक है, कि मुझे करना क्या है, मेरा एम क्या है, हम इस दुनिया में क्या करना चाहते हैं, ठीक है। आप इस गोल को सेटअप नहीं कर पाए हैं अभी तक। और जब आपके माइंड में कोई गोल नहीं है, कोई एम नहीं है, कोई लक्ष्य नहीं है, तो आप पढ़ाई पढ़ किस लिए रहे हैं, ये अपने आप से सवाल करें। एक आईना के पास खड़ा होकर अपने आप से पूछें कि मैं पढ़ किस लिए रहा हूं, आपको करना क्या है साहब, ये तो आपको पता ही नहीं है।
और जब पता नहीं है कि मुझे करना क्या है तो मैं पढ़ कर करूंगा क्या, सवाल ये भी आता है, क्या करेंगे आप? इसी का आज परिणाम है कि आप बहुत बड़ा मुसीबत में हैं। चीजें पढ़ाई जा रही है बट आपको समझ में नहीं आ रही है। सिर्फ आप क्वेश्चन को बनाते जा रहे हैं, नोट कॉपी में नोट डाउन करते जा रहे हैं, और उस क्वेश्चन के साथ अगर आपका फिर से मुलाकात हो रही है उस क्वेश्चन के साथ, तो उस क्वेश्चन को आप कहीं ना कहीं मिस कर रहे हैं, ठीक है, आप बना नहीं पा रहे हैं। आप याद कर रहे हैं बातों को, यार कैसे बना था, कैसे हुआ था, यानी आपका बेसिक बहुत कमजोर है दोस्त। और जब बेसिक कमजोर है तो क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। जब हमारे पेड़ का अगर उसका जड़ ही कमजोर है तो पेड़ ऊपर जाकर करेगा क्या, जाएगा ही नहीं, वो तो इधर ही गिर जाएगा, ठीक है। अगर बेस पेड़ का अगर बेस अगर जड़ कमजोर है तो ऊपर जैसे जैसे जाएगा उसका ऊपर वाला सारा पार्ट जैसे ही बहुत ज्यादा लोड होने लगेगा ऊपर का पार्ट में तो वो अपने आप गिर जाएगा, ठीक है। तो आप मेहनत करें, मेहनत करें, मेहनत करने से अगर चूकेंगे इस जिंदगी में कुछ भी नहीं मिलने वाला है। और अगर आप इस शहर में आकर अगर घूम रहे हैं और आपको कुछ याद नहीं है कि आपके माता-पिता इस शहर में किस लिए भेजे हैं, और आपको पैसा अगर वो मेहनत करके दे रहे हैं, आप उनके मेहनत को नहीं समझ पा रहे हैं कि ये पैसा मुझे कहाँ से मिल रहा है, किस तरीके से मेरा गार्जियन, मेरा फैमिली, मेरा परिवार मेरे को इस पैसे, इस पैसे को अरेंज करके हम तक पहुंचा रहा है, किस परिस्थिति में, किस स्थिति में वो रह रहा है, आप उसे देखने नहीं जा रहे हैं, ठीक है। और आप इस शहर में हैं, आप तो मजे ले रहे हैं, और साथ ही साथ जब क्लास में जा रहे हैं तो क्लास में भी मजा ले रहे हैं। आप ये क्यों नहीं सोचते हैं कि जब मैं क्लास में बैठा हूं तो मेरे साथ वो चीज भी बैठा है क्या, ड्रीम्स, जो कि आपके गार्जियन का, आपके फैमिली का जो सपना आपसे लगा हुआ है कि कहीं ना कहीं मैं उसके ऊपर खर्चा कर रहा हूं तो कहीं ना कहीं मुझे आउटपुट बहुत बड़ा, बहुत अच्छा मिले, वो आपसे भरोसा करके आपको इस शहर में बैठाए हैं। और साहब आप तो सिर्फ दूसरे दूसरे को देखकर वो क्या गलती कर रहा है, छोटे से गलती को निकालकर उस बात को बवाल करना, बवाल करने में बहुत आगे चल रहे हैं। आप तो ये कभी नहीं कहते हैं कि अगर एक आदमी अगर 10 साल भी अगर इंसानियत से अगर अच्छा काम करे तो आपका नाम उसका आप क्यों नहीं लेते हैं एक बार।
अगर कोई टीचर या आप भी या कोई भी व्यक्ति अगर अच्छा काम करता है तो उसका नाम क्यों नहीं होता है, और अगर वो एक बार गलती कर देता है तो उसका नाम बहुत ज़्यादा हो जाता है। यही आप में कमी है, ठीक है, जिसके चलते आप अभी इस कंडीशन पे हैं, उस लेवल पे हैं कि आपको ऊपर जाने के लिए बहुत कष्ट करना पड़ेगा, और वो कष्ट मुझे नहीं लगता है कि अब आप झेल पाएंगे। अगर झेल लिए तब तो बहुत ही बहुत ही आगे चले जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप शहर में आए हैं तो साहब मेहनत करें, मेहनत करने से अगर चूक रहे हैं तो कुछ भी नहीं होगा। आपके साथ आपके गार्जियन का सपना साथ साथ में चल रहा है, और अगर आप उस बातों को याद नहीं रख रहे हैं तो अपने आप को धोखा दे रहे हैं। अगर आप उन सारी बातों को याद नहीं रखे हैं कि मेरा फैमिली बैकग्राउंड क्या है, मैं उसे कुछ अच्छा बनाना चाहता हूं, अगर जिसके माइंड में ये चीज़ सेटअप हो गया कि मेरा फैमिली बैकग्राउंड क्या है, मैं आज कहाँ हूँ, आने वाले समय में मैं कुछ ऊपर जाना चाहता हूँ, अगर ये चीज़ जिसके माइंड में है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल व्यक्ति होगा, सक्सेसफुल आदमी बनेगा आने वाले समय में, ठीक है। उसके साथ हर कुछ होगा जो वो चाहता है, जो होना चाहिए वो सब होगा, लेकिन मेहनत करेगा तब। लेकिन साहब आप मेहनत करते कहाँ हैं? अब बात आती है हमारे स्टूडेंट्स की, तो क्लास लोअर का तो मैं बात नहीं करूंगा, बट मैं यहां बात करूं क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, तो हमारे स्टूडेंट साहब आप इसे अभी नहीं देखेंगे, ये बहुत ही बड़ा चीज मैं इसमें छिपा कर रखा हूं जो आपके साथ शेयर करूंगा, साझा करूंगा। अब यहां पर क्या होता है कि क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में सर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो दो कैटेगरी में बटे हुए होते हैं, दो कैटेगरीज में, ठीक है। कैटेगरी नंबर वन में ऐसे विद्यार्थी होते हैं और कैटेगरी नंबर टू में वो ऐसे विद्यार्थी होते हैं। साहब कैसे होते हैं? तो कैटेगरी नंबर में वह विद्यार्थी बैठा हुआ होता है, कैटेगरी नंबर वन में वह विद्यार्थी बैठा हुआ होता है जो कि अपने लाइफ में कुछ करना चाहता है, कुछ करके दिखाना चाहता है, अपने नामों को उस मुकाम पे पहुंचाना चाहता है जिससे कि पूरा दुनिया उसे जाने कि हाँ वो भी एक लड़का है, वो भी इस धरती पे है, वो भी कुछ करता है और वो भी कुछ कर रहा है इस दुनिया के लिए। अपने आप को, अपने आप के लिए जो जीने वाला व्यक्ति है वो व्यक्ति नहीं है, उसमें स्वार्थ भरा हुआ है, स्वार्थ भरा हुआ है। अरे यारो, जीना है तो इस दुनिया के लिए जियो, मरना है तो इस दुनिया के लिए मरो।
उस गरीब को हेल्प करो जो गरीब 24 घंटा में शायद एक बार उसे भोजन अगर प्राप्त होता हो तो उसका खुशनसीबी हो कि भगवान ने उसे एक बार 24 घंटा में खाना दिया। तो अगर नाम कमाना है तो एक दूसरे के लिए मरो, स्वार्थ भर के मत रखो अपने आप में, ठीक है। अब यह विद्यार्थी जो कैटेगरी नंबर वन में बैठा हुआ है, ये बहुत ही मेहनत करने वाला स्टूडेंट होता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करता है और मेहनत करके अपने उस अपने उस मुकाम पे पहुंचना चाहता है जो अपने माइंड में सेटअप रखा है, ठीक है। वो सीक्रेट बात होगा उसका, आपके साथ वो नहीं शेयर करेगा। और कैटेगरी नंबर वन में वह विद्या, वो सॉरी कैटेगरी नंबर टू में वह विद्यार्थी बैठा हुआ होता है जो कि अपने मम्मी और पापा के, अपने फैमिली के पैसे पे सिर्फ ऐश मौज करना चाहता है, दिखावा में मरना चाहता है, उसके अलावा कुछ नहीं करना चाहता है, सिर्फ दिखावा में। ये तो फॉर्मेलिटी को निभाता है कि सर मैं भी पढ़ रहा हूं, बट ये पढ़ रहा हुआ होता नहीं है, ये तो सिर्फ मजे में शहर में घूम रहा है और लास्ट में उस मुकाम पे जाता है जहां से इसे उठकर आना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसका जीवन एकदम नर्क के जैसा होता है। और अभी आपको इस 16 ईयर और 17 ईयर्स के एज में अभी आपको पता नहीं चल रहा है सर कि मुझे करना क्या है। अभी तो आपको लगता होगा अरे यार चलो जो होगा देखा जाएगा, आपके माइंड में गोल सेटअप नहीं है, इसका मतलब है। और जैसे ही आपका एज 22 और 23 के पास पहुंचेगा, आपका यह माइंड काम करना बंद करेगा। उस समय आप सोचेंगे कि यार मैं क्या करूं, अब कैसे अपना जीवन को आगे बढ़ाऊं, क्योंकि इस एज में आप सिंगल नहीं रहेंगे साहब, इस एज में आप डबल होंगे। आपके गार्जियन तो कहेंगे ना कि आप डबल हो जाइए सर, बहुत मेरे पैसे पे आप ऐस मौज कर लिए। उस समय जो आपका नींद है, नींद, वह अभी चौदह घंटा सोते होंगे ना तो शायद चार घंटा भी अगर आपको नींद आ जाए तो बहुत ज्यादा है, ठीक है। इसलिए कैटेगरी नंबर दो वाला जो विद्यार्थी होता है वो सिर्फ फॉर्मेलिटी को निभाता है, पढ़ाई नहीं पढ़ता है, ठीक है। यह फॉर्मेलिटी के लिए नहीं पढ़ता है, यह अपने मंजिल को पाना चाहता है, कुछ करके दिखाना चाहता है, अपने फैमिली बैकग्राउंड को सुधारना चाहता है। अगर मेहनत करने से सर कुछ मिल जाता सिर्फ मेहनत करने से कुछ मिल जाता तो सबसे ज्यादा जो मेहनत करने वाला व्यक्ति है वह एक रिक्शा चलाने वाला व्यक्ति है। यह सबसे ज्यादा मेहनत करता है, बट यह बड़ा नहीं बन पाता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि यह सिर्फ मेहनत करता है, यह दिमाग का यूज नहीं करता है। और दिमाग का यूज वही व्यक्ति करता है जो शिक्षित होगा, उसके पास दिमाग होगा और वह कैटेगरी नंबर वन का विद्यार्थी होगा, इस कैटेगरी नंबर टू का नहीं होगा। क्योंकि यह तो फॉर्मेलिटी निभा रहा है, किसी तरह यार पास हो जाते, अपने गार्जियन को दिखा देते कि हाँ हम भी पास हो गए हैं। ठीक है, और अगर और फिर यह मेहनत करेगा, दिमाग इसके पास होगा नहीं तो यूज क्या करेगा। और यह तो अपने दिमाग को यूज कर, ओ सॉरी, यह तो सिर्फ मेहनत करता है सर, यह दिमाग को यूज नहीं करता है। और मेहनत करने से पैसा होता तो इससे ज्यादा मेहनत हमें देखने से कोई नहीं करता है। और यह एक साहब को देखिए, यह मेहनत भी करते हैं, वही इंसान आगे जाता है, वही इंसान सितारा बनता है, वही इंसान वह है जो सब कुछ पाता है, जो मेहनत भी करता है और मेहनत के साथ साथ यह अपना दिमाग यूज करता है। और दिमाग वही यूज करता है जो शिक्षित होता है, एजुकेटेड होता है। और यह देखिए एक व्यक्ति ऐसा है जो कि इसके पास दोनों चीज है, शिक्षित भी है, दिमाग को भी यूज करता है, और इसके पास वो सारे चीज होते हैं जो यह ढूंढता है, जो यह चाहता है। इसके पास एक अच्छा था सुंदर सा घर होता है, अपने घर के चारों तरफ बागवान लगा के रखता है और उस घर को सुंदर बना के रखता है। उस घर में चार नौकर को दौड़ाता है, दस नौकर को खटाता है। और इसके पास एक अच्छा सा कार होता है, एक ही का है सर, ये जितना चाहे इसके पास कार होते हैं। अपना जिंदगी एक रईसी जिंदगी जीता है, एक राजा महाराजा की जैसा जीता है। तो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा मेहनत तो कर ही रहा है और मेहनत के साथ साथ अपना दिमाग यूज कर रहा है। और तुम अगर ऐसा नहीं कर रहे हो तो अपने गार्जियन को इतना बड़ा तुम धोखा दे रहे हो और उसके साथ साथ सबसे ज्यादा धोखा अपने आप को दे रहे हो, क्योंकि आने वाले समय में तुम उस मुकाम पे पहुंचेगा जहां तुम सिर्फ रोएगा, उसके अलावा और कुछ नहीं तुम्हें दिखाई देगा। ठीक है, तो विश्वास रखो यार, विश्वास सबसे बड़ी चीज है। Belief system is a strong system. अगर हमें विश्वास है पढ़, पढ़ा, पढ़ते आवर में कि मैं पढ़ के कुछ अच्छा करूँगा, अगर मेहनत करके पढ़ाई करूँगा तो कुछ अच्छा करूँगा, और सिर्फ एक गोल सेटअप करके मैं इस रास्ते के आगे बढ़ूंगा, सिर्फ वन एम एक होना चाहिए, तो मैं वादा के साथ बोलता हूं कि तुम्हें वह चीज़ मिलेगा जो तुम अपने सेटअप करके इस माइंड में चल रहे हो। ठीक है, विश्वास रखो। Everything is possible in this world, nothing is impossible in this world. इस दुनिया में सब चीज संभव है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि संभव नहीं है। ठीक है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि संभव नहीं है। तो सर आप मेहनत कीजिए, मेहनत कीजिएगा तो सब चीज मिलेगा आपको, और नहीं मेहनत कीजिएगा तो कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर ये सारी बातें आपके माइंड में जाता होगा तो आप जरूर मेहनत करेंगे। और जहां तक रही आपका क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थियों के लिए अगर मैं बात करूं तो उनके पास अभी बहुत ज़्यादा समय है। ठीक है, इनफ टाइम है, इनफ टाइम उनके एग्जाम के लिए, क्योंकि उनका एग्जाम मई में होने वाला है, उनका एग्जाम मई में होने वाला है। ठीक है, तो आपके पास इनफ टाइम है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपके पास। आप मेहनत करें और मेहनत करके अच्छा से अच्छा करने का कोशिश करें, और अभी से मेहनत कीजिएगा तो कुछ भी नहीं बिगड़ा है, अभी भी आपके पास बहुत समय है। आप अपने आप को सुधार सकते हैं, आप अपने आप को उस रास्ते पे ला सकते हैं जहां से आप भटक गए हैं। ठीक है, तो अपने आप को सुधारिए पहले, उसके बाद दुनिया को सुधारिए तो लोग अच्छा कहेंगे। और अपने आप नहीं सुधरे हैं यारो, दुनिया को सुधारे मैंने निकल गया, तो हमसे पागल कौन होगा? लोग तो पागल ही बोलेंगे ना। अपने तो साला अप, ओ सॉरी, अपने तो बुड़बक ही है और इस दुनिया को चला है सुधारने। तो पहले अपने आप को सुधारिए, और अपने आप को सुधारेंगे तो दुनिया को ऑटोमेटिक सुधारेंगे आप। और इस दुनिया में जो लोग हैं वो आप, आपके बातों को मानेंगे भी कि नहीं, यह एक अच्छा व्यक्ति है, ये एक सक्सेसफुल आदमी है, ये जो बोल रहा है वह सही है, उसके बारे में जो वो बोल रहा है उस पर विचार करें और उसके बातों पे हम आगे बढ़ें। ठीक है, अब बात आती है कि बहुत सारे लोग के मन में होता है, किसी किसी व्यक्ति को सुना हूं कि कोई व्यक्ति बहुत अच्छा काम कर रहा है और वो जॉब नहीं ले रहा है, तो अरे यार तुम ज़्यादा अगर तेज होता तो जॉब क्यों नहीं ले लेता। जो व्यक्ति ये सवाल करता है सबसे ज़्यादा मूर्ख वह व्यक्ति है जो इस क्वेश्चन को कर रहा है, क्योंकि सबका अपना अपना एक गोल होता है यार कि मुझे यही चीज़ करना है तो यही करना है, मुझे वो चीज़ नहीं करना है। तो सर आपका जो गोल है वो करें, मेरा जो गोल है मैं वो कर रहा हूँ। ठीक है, मुझे अगर टीचिंग लाइन में अच्छा लग रहा है, मुझे इसी में ज़िंदगी लग रहा है कि अच्छा रहेगा, मैं शिक्षा को बांटूं, ठीक है, जो मेरे पास नॉलेज है उसे मैं दूं और लोगों को आगे जितना मेरे पास है देकर मैं आगे बढ़ाने का कोशिश कर रहा हूं। तो मेर, मेरा खुशी इसी में है, तो मैं इसी काम को करूंगा। आपका खुशी जिस काम के लिए है, जिस काम में आपको खुशी मिलता है उसी को करें, जिस काम में खुशी नहीं मिलता है उससे एकदम साइड हो जाना चाहिए, कंप्लीटली साइड हो जाइए।